जूट है गलत है और ये गौवर्मेंट की पालेशी ये मुल्क के खिलाफ है कुतम मीनार और ये ग्यान वाफी मख्जीद जो है तो आज की बनी हुई है तो आज इसमें शिवलिंग निकल लिया यह बिल्कु जोटे बाते हैं जूटे प्रोपगंडे है ग्यान वाफी मसजिद का मुद्दह और शफीकु रहमान बर्क किस तरह से चुप रह जाया भी इस वक्त मुसल्मानों को भर्काने में लगे हुए है शफीकु रहमान बर्क से जब इस बारे में पूचा गया और आचानक वहां पर शिव लिंग कहा से निकलाया उन्होंने इस तरीके के सर्वे को भी गलत बताया उन्होंने साफटव पर यह भी कहा है कि सर्वे जो हो रहा है गलत हो रहा है और जिस तरह का एजन्डा और जिस तरह का प्रोपेगेंडा इस वक्त सरकार फ्यलाने की कोशिश कर रही है बेहद निंदनी हैं। तो चलिए आपको सुनाते हैं अगरकार शफिकुर्हमान बर्ग किस तरह से केंदर सरकार पर हमलावर हुए, किस तरह से नहोंने निशाना साथ और क्या कुछ कहा उन्होंने इतने इस पयान में चल रहा है ज्यानबाजी मजजित है वो और वरानसी का ये पुरा मामला है, मजजित में सिविलिंग निकाला गया, क्या कहना चाहेंगे? जोट है, गलत है और ये गौवर्मेंट की पालेसी ये मुल्क के खलाफ है, और मुसल्मान भी हम यहीं के रहने वाले हैं, यहीं रहेंगे, यहीं मरेंगे, यहीं जियेंगे, अगर मुसल्मानों के साथ इस तरह की पालेसी बरती गई, और ये जगा जगा जो इस तरह की कि उन्नती के लिए जरूरत है इस बात की के सब में जहती हो महबत हो आप मिल जूलकर काम करें अर्वे मुल्क की तरक्की के लिए काम की यह तो नफरत प्ला रहे हैं आज की बनी होई है कुटम मिनार और यह ग्यान वाफी मजजिद जो है तो आज की बनी होई है तो आज इसम कि आरे मुसल्मानों सबी कहूंगा कि मुसल्मान इस पर सरजोल के बैठें और इसका अपने मुस्तखबिल के लिए मुल्क के लिए सोच है जिस तरीके से मजजिद पर सील करने की भी कोई मांग की जा रही है हिंदू समुधाय के लोगों से मस्जिद निकलने के बाद तो आ की लिए किसी के मंदर पर कोई इत्राज ने है। जो भी इस रही हएं और अंका मजब यह ममला है। वैसे हिए हमारा मजशिद में आरहा हम मजजिद में जाते हैं ऐख माफी चाहते हैं और कोई मवस्तें नहीं होता हुमारा वहां कोई पॉलिटिक्स करें को और कोई काम नह तो इस पर क्या कहना चाहिए तो यह तो यह यह पॉलिशी ठीक नहीं है इसलिए गौवर्मेंट को मुल्क को तक्सीम नहीं करना चाहिए गौवर्मेंट तो देखा आपने के शफिकूर हमान बर्क ने कहा है कि जिस तरह की चीज़े इस वक्त ग्यानवपी मस्जिद को लेकर की जा रही है वो गलत है मस्जिद वहीं थी है और रहेगी यह भी उन्होंने कहा दिया है और जिस तरह का एजंडा फैलानी की कोशिश बीजेपी सरकार की की जा रही है वो उसका साफ तोर पर विरोध करते हों नचरा रहे हैं उससे पहले अखलेश चादव इस तरीका बयान दे चुके हैं कि ज्यानवप मस्जिद को लेकर के जिस तरह का एजंडा फैलाया जा रहा है वो बहत गलत है इस तरीके की बात नहीं होनी चाहिए तो समा कुर्हमान बर्क जैसे नेताओं के बयान भी सामने आने लगे हैं और ग्यानवप मस्जिद को लेकर जिन जिन नेताओं के बयान आ रहा है उसकी फेरिस विलम भी होती जा रही है तो आकिकारी मुद्वा कहां जाकर रुपता है भी देखने लाइक बात होगी फिलाल इस वी